जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Aakar IAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। एमपीपीएससी 2023 की जोरदार तैयारी आई होप आप लोग अभी तक कर रहे होंगे और इस तैयारी को और मजबूत करने के लिए करंट अफेयर की सीरीज Aakar IAS की यूट्यूब चैनल पर लगातार चल रही है। आप सभी का काफी सारा प्यार और सपोर्ट भी मिल रहा है। आई होप ये सीरीज आप सभी के लिए काफी मददगार हो। मैं ये बिल्कुल आप सभी को भरोसा दिलाता हूं कि अगर आपने एक बार इस सीरीज में मेरे साथ मेहनत कर ली तो करंट अफेयर का एक आध क्वेश्चन भी अगर छोड़कर बाकी आपका एक भी गलत नहीं रहने वाला, ना ही सीरीज से क्वेश्चन बाहर जाएगा। चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है आप सभी को पता है, स्पोर्ट करंट अफेयर्स को हम पार्ट वन और पार्ट टू को कंप्लीट कर लिया है और स्पोर्ट करंट अफेयर्स की इस पार्ट थ्री में हम लोग Asian Games को, जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है हमारे प्रीलिम्स के लिए, उसे कवर करेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, 17 दिसंबर को जो एमपीपीएससी 2023 का जो प्रीलिम्स होने जा रहा है उसकी तैयारी को मजबूत करने के लिए Aakar IAS लेकर आया है आप सभी के लिए शानदार टेस्ट सीरीज, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम पर उपलब्ध है, online as well as offline mode पर, जिसकी फीस काफी नॉमिनल रखी गई है। ज्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। चलिए हम लोग पहले देखेंगे Asian Games के बारे में, पूरे फैक्ट को एकदम थ्योरी के साथ डिटेल में कवर करेंगे, फिर कुछ एमसीक्यूज को भी सॉल्व करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग अपने Asian Games यानी एशियाई खेलों के साथ। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने यही निकल कर आ जाता है कि बताइए साहब, Asian Games की शुरुआत कब की गई थी? आंसर होगा 1951। ध्यान रखिएगा, Asian Games की शुरुआत कब से होती है? 1951 से। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये जो Asian Games है इसकी शुरुआत कहां से की गई थी? 1951 में तो हुई थी, लेकिन जो फर्स्ट एडिशन था, पहला संस्करण था, वो कहां खेला गया था? आंसर हो जाएगा भैया दिल्ली। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोनों। 1951 से Asian Games की शुरुआत होती है, कहां से हुई? दिल्ली से, यानी पहला संस्करण दिल्ली में खेला गया था। इसीलिए कई बार भारत को मदर ऑफ Asian Games भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, which country is called mother of Asian Games? एशियाई खेलों की जननी किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा भारत को, क्योंकि भारत के दिल्ली से ही 1951 से एशियाई खेलों की शुरुआत हुई थी। पहला एडिशन कब खेला गया था? 4 मार्च से लेकर 11 मार्च 1951 तक। नो, आपको ये जो डेट है बिल्कुल भी याद नहीं रखना है, बस आप दिमाग में 1951 आपको दिमाग में बैठाकर चलना है। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, ये जो पहला एडिशन था Asian Games का 1951 में, उसमें मेडल टैली में, पदक तालिका में पहले स्थान पर था। ध्यान रखिएगा, आंसर हो जाएगा जापान। कौन था भैया? जापान। आप सभी को पता है ये जो नाइनटीन्थ Asian Games है 2023 में खेला गया, इसमें मेडल टैली पर फर्स्ट रैंक में है चाइना, भारत है फोर्थ रैंक पर। लेकिन जो पहले नंबर का Asian Games हुआ था उसमें मेडल टैली पर पहले रैंक पर था जापान। कितने मेडल्स के साथ? आंसर हो जाएगा 60 मेडल, 60 पदक जीतकर जापान पहले Asian Games के मेडल टैली में पहले स्थान पर था। वहीं अगर हम बात करें भारत की, तो भारत दूसरे स्थान पर था। कितने मेडल के साथ? 51 मेडल के साथ। तो क्या-क्या हम लोगों ने सीखा? पहला, Asian Games की शुरुआत कब होती है? 1951 से। पहला क्वेश्चन कहां से होती है भैया? भारत से, दिल्ली से। इसीलिए mother of Asian Games Bharat को कहा जाता है। पहला एडिशन 1951 में दिल्ली में कब से कब तक खेला गया? जल्दी से आंसर करते रहें, 4 मार्च से लेकर 11 मार्च तक। अरे मेडल टैली में जो पहला एडिशन था Asian Games का, उसकी मेडल टैली में फर्स्ट रैंक कौन था भैया? आंसर हो जाएगा जापान। कितने मेडल के साथ? आंसर हो जाएगा 60 मेडल्स के साथ। सेकेंड कौन था भैया? सेकेंड रैंक पर था हमारा प्यारा भारत। अरे कितने मेडल्स के साथ? आंसर हो जाएगा 51 मेडल के साथ। बताइए मदर ऑफ Asian Games किसे कहा जाता है? भारत को। अब ध्यान समझिएगा, भारत ने अभी तक Asian Games को दो बार होस्ट किया है। पहला Asian Games 1951 में दिल्ली में हुआ, वहीं नाइन्थ Asian Games जो नौवां एशियाई खेल था 1982 में, 1982 में, वो भी भारत की मेजबानी में हुआ था। मैंने कहा क्या, ध्यान से सुनिएगा, जिस तरह इस बार नाइनटीन्थ उन्नीसवां Asian Games है और इसको मेजबान किसने किया, होस्ट कंट्री कौन थी? आंसर हो जाएगा चाइना। भारत ने पहला Asian Games हो, होस्ट किया, साथ ही साथ नौवें नंबर का नाइन्थ Asian Games भी भारत ने ही होस्ट किया था। अब एक बार ध्यान समझिएगा, आप लोग कोई भी स्पोर्ट इवेंट हो वहां पे एक शुभंकर या मैस्केट सुनते होंगे कि हर गेम का अपना एक मैस्केट होता है, अपना एक लोगो होता है। खेलों में या Asian Games में मैस्केट जो ट्रेडिशन है, शुभंकर बनाने की जो परंपरा है, वो नौवें एशियाई खेलों से ही शुरू हुई थी। नौवें एशियाई खेल का जो मैस्कट था वो था भैया अप्पू हाथी। कौन था भैया? अप्पू हाथी। मैंने क्या कहा, ध्यान समझिएगा, पहला Asian Games हुआ 1951 में, भारत ने होस्ट किया। नाइन्थ नंबर का जो Asian Games था इसे भी भारत ने होस्ट किया था। कब हुआ ये नाइन्थ नंबर का? आंसर हो जाएगा 1982, 1982 में। जो मैस्कट ट्रेडिशन है, शुभंकर परंपरा की शुरुआत भी कब होती है? 1982 में। नौवें Asian Games का शुभंकर कौन था? अप्पू हाथी था। आप सभी को दिख रहा है ये अप्पू एलिफेंट जो है नाइन्थ Asian Games का शुभंकर हुआ करता था। चलिए अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाले जो पहले इंडियन थे वो कौन थे, आंसर हो जाएगा एक तैराक थे, स्विमर थे, सचिन नाग। और सचिन नाग ने 1951 में जो Asian Games हुआ था उसमें गोल्ड मेडल हासिल कर एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता पहले भारतीय बन गए। ध्यान समझिएगा, मैंने क्या कहा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे, आंसर हो जाएगा सचिन नाग। इन्होंने कब स्वर्ण पदक जीता, तो 1951 में जो पहला एशियाई खेल हुआ था उसमें। और ये किस खेल के थे, तो आंसर हो जाएगा ये स्विमर थे, तैराक थे। ठीक है, चलिए अब आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चलिए भाई ये मान गए हम कि जो पहला एशियन, पहला एशियन जो गेम्स था वो न्यू दिल्ली या दिल्ली में हुआ था 1951 में, चलिए मान लिया हमने। फिर आपने बताया सर कि जो नाइन्थ नंबर का Asian Games है वो 1982 में हुआ, कहाँ हुआ, ये भी भारत में हुआ। और यहीं से क्या शुरू हुई भैया, मैस्केट ट्रेडिशन की, जो शुभंकर परंपरा की शुरुआत होती है। और इसका शुभंकर क्या था, आंसर हो जाएगा सर अप्पू एलिफेंट। फिर आपसे अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए साल 2018 में जो एटीन्थ Asian Games था, जो 18वां Asian Games था, ये कहाँ हुआ था, आंसर हो जाएगा भैया इंडोनेशिया में। क्लियर होगी इतनी बातें। ये जो Asian Games है हर चार सालों में खेले जाते हैं। 2018 में एटीन्थ एडिशन खेला गया था, इसीलिए साल 2022 में नाइनटीन्थ एडिशन था, 19वां खेल था। ये जो 2023 में खेला गया एशियन गेम ये 2022 का था, लेकिन कोविड और, और अन्य रीजंस के कारण इसे डिले कर दिया गया। और 19 Asian Games 2023 में कहाँ खेला गया, आप सभी को पता है भैया, चाइना के होंगजू शहर में। मैंने क्या कहा, फिर ध्यान समझिएगा, पहले एशियन गेम को कहाँ खेला गया 1951 में, भारत, भारत में, इसलिए इंडिया को मदर ऑफ Asian Games भी कहा जाता है। नाइन्थ नंबर का जो नौवें नंबर का Asian Games कहाँ खेला गया था, ये भी भारत में। कब खेला गया, 1982। और 1982 के एशियाई खेलों में खास बात क्या थी कि यहीं से शुभंकर परंपरा की शुरुआत होती है। किसे शुभंकर बनाया गया था, आंसर हो जाएगा अप्पू एलिफेंट को। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत ने Asian Games को कितनी बार होस्ट किया, दो बार, 1951 में पहला वाला और 1982 में नाइन्थ एडिशन का। आपसे पूछा जाए अगर कि बताइए Asian Games कितने सालों के बाद खेले जाते हैं, तो आप कहेंगे भैया फोर इयर्स के बाद खेले जाते हैं। 2018 में एटीन्थ एडिशन था और ये एटीन्थ एडिशन कहाँ खेला गया था, इंडोनेशिया के जकार्ता में। 2022 का कौन सा था भैया, नाइनटीन्थ एडिशन, 19वां संस्करण था, लेकिन खेला साल 2023 में गया है। क्यों? कोविड और अन्य रीजन से इसे डिले कर दिया गया था। कौन सा एडिशन था, आंसर हो जाएगा 19वां संस्करण। क्लियर होगी इतनी बातें। एक बात और ध्यान समझिएगा, जब 18वें नंबर का Asian Games इंडोनेशिया में हुआ था तो उसमें मेडल टैली में पहला रैंक चाइना का था। अभी भी पहला रैंक किसका है, चाइना का। दूसरा रैंक 2018 में जापान का था, अभी भी किसका है? जापान का। तीसरा रैंक साउथ कोरिया का था और नाइनटीन्थ Asian Games में भी मेडल टैली में थर्ड रैंक में कौन है? South Korea. Nineteenth Asian game जो इस साल का है, इसमें फोर्थ रैंक पर भारत था, लेकिन 2018 में फोर्थ रैंक पर इंडोनेशिया है। समझ में आ गई बात? अगर आप इंडिया की रैंक ढूंढते जाएं तो फोर, फाइव, सिक्स, सेवन और एट यहां पे आप सभी को दिख रहा होगा कि 18वां जो Asian Games था, जो कि साल 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में खेला गया था, इसमें मेडल टैली में, पदक तालिका में इंडिया की जो रैंक है, भारत का जो स्थान है वो एट था, आठवां स्थान पर था। याद रह जाएगा, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि साल 2022-23 का जो एशियन गेम है उसमें इंडिया की रैंक फोर्थ है, इस बार में चौथी है। लेकिन जो पुराना था, एटीन्थ एडिशन था 2018 का, उसमें इंडिया की रैंक क्या थी? आठ थी। अब इंडिया ने कितने गोल्ड मेडल हासिल किए थे? आंसर हो जाएगा भैया 16। उस बार का जो एशियन गेम था उसमें 16 गोल्ड मेडल थे, 23 सिल्वर थे, 31 ब्रॉन्ज थे और टोटल भारत ने 70 मेडल हासिल किया था। और इस टाइम तक साल 2018 तक ये भारत का बेस्ट परफॉर्मेंस था। अभी तक एशियाई खेलों में भारत ने 70 मेडल नहीं जीते थे, लेकिन इस 70 मेडल का भी रिकॉर्ड इस बार नाइनटीन्थ एडिशन में हमने तोड़ दिया है। क्लियर होगी इतनी बातें? तो मैंने क्या क्या कहा ध्यान समझिएगा। पहला एडिशन कहाँ हुआ, जल्दी से आंसर करें जिससे सारे फैक्ट्स आपको क्लास में याद हो जाएं। पहला एडिशन सर दिल्ली में हुआ था, यानी भारत से ही एशियन गेम की शुरुआत होती है। कब हुआ था? आंसर हो जाएगा सर 1951, 1951 में। नाइन्थ एडिशन का कहाँ हुआ था सर? ये हुआ था भारत में ही, इंडिया में ही। कब हुआ था? 1982। और यहीं से मैस्कट परंपरा, जो मैस्कट ट्रेडिशन है, इसकी शुरुआत होती है। हमने किसे मैस्कट बनाया था? आंसर हो जाएगा अप्पू हाथी को। साल 2018 में कौन सा एडिशन खेला गया? एटीन्थ एडिशन। कहाँ खेला गया? इंडोनेशिया जकार्ता में खेले, खेला गया। इस बार साल 2022 का है लेकिन 23 में खेला गया है। कौन सा एडिशन? नाइनटीन्थ एडिशन। कहाँ आंसर हो गया? चाइना के होंगजू शहर में। कितने सालों के बाद खेला जाता है ये भैया? चार साल के बाद खेला जाता है। 2018 का जो आठवां अठारहवां एडिशन था उसमें भारत का कौन सा रैंक था? आंसर हो जाएगा भारत का आठवां रैंक था। हमने टोटल कितने मेडल हासिल किए थे? 70 मेडल। उस बार में पहला रैंक था चाइना, सेकंड था जापान, थर्ड था साउथ कोरिया और इंडोनेशिया था फोर्थ नंबर पे। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए अब आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चलिए भैया 2023 में 19वें नंबर का खेला गया, साल 2026 का चार साल बाद होता है, 2022 का था लेकिन 23 में खेला गया, चौथा साल 2026 आएगा और एडिशन कौन सा हो जाएगा? 20वां एडिशन। और 20वें नंबर का जो एशियाई खेल है, Asian Games है, ये जापान में ऑर्गेनाइज किए जाएंगे। और जापान का एक बहुत फेमस शहर है नागोया। क्या है भैया? नागोया। इस ये नागोया शहर होस्ट होने वाला है। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए कहानी को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और जो नाइनटीन्थ Asian Games था, उन्नीसवां एशियन गेम था, इसके बारे में जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उन सारों को कवर करते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सारे फैक्ट्स आपको क्लास में याद हो जाएं, लेकिन आपको करना क्या है, ये जो pdf की जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी जाएगी। Aakar IAS official Telegram channel पर भी आपको सेंड कर दी जाएगी। इस वीडियो को एग्जाम से पहले टू एक्स मोड पर एक दो बार सुन लेना और pdf को अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि Asian Games में Asian Games से क्वेश्चन आना लगभग श्योर है। तो नाइनटीन्थ नंबर के एशियन गेम कब खेला गया? 23 सितंबर से लेकर 8 अक्टूबर 2023 तक। डेट याद रह जाए तो सोने पर सुहागा, अदरवाइज सितंबर अक्टूबर 2023 में ये Asian Games हुआ। होस्ट कंट्री पूछेगा तो आंसर हो जाएगा चाइना, और चाइना के किस शहर में से भैया आंसर हो जाएगा होंगजू। और ये पहली बार नहीं है जब चीन ने Asian Games को होस्ट किया। जैसे मैंने क्या कहा कि भारत ने दो बार Asian Games को होस्ट किया है, एक 1951 का पहला एडिशन हमने होस्ट किया था और 1982 उन्नीस सौ बयासी का नाइन्थ एडिशन हमने होस्ट किया था। वैसे ही चीन ने अगर साल 2022-23 के Asian Games को शामिल कर लिया जाए तो अब तक तीन बार होस्ट किया है। कब कब? तो एक होस्ट किया था 1990 का Asian Games, एक बार होस्ट किया था 2010 का Asian Games, और इस साल तो 2022 और 2023 का Asian Games में भी होस्ट किया। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, भारत ने अभी तक कितनी बार Asian Games को होस्ट किया? सर दो बार, 1951 का और 1982 का, पहला और नाइन्थ एडिशन। चाइना ने कितनी बार होस्ट किया? 2022-23 को भी अगर हम इंक्लूड कर ले तो थ्री टाइम्स, 1990 का, 2010 का और 22-23 का। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, इस बार एडिशन आप सभी को पता है नाइनटीन्थ एडिशन, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि भैया 20वां संस्करण साल 2026 में कहाँ खेला जाएगा? सर आपने अभी अभी तो बताया कि ये जापान में खेला जाएगा, और जापान का कौन सा शहर भैया? आंसर हो जाएगा नागोया सिटी। क्लियर होगी इतनी बातें सभी को? चलिए, अगर आपसे क्वेश्चन कुछ पूछा जाए कि भैया इसका इनॉग्रेशन किसने किया, उद्घाटन किसने किया, आंसर हो जाएगा चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के द्वारा। मोटो क्या था, इसे ध्यान रखिएगा, मोटो था heart to heart at the rate future. क्या था मोटो इसका? Heart to heart at the rate future. याद हो जाएंगी कितनी बातें। चलिए, कितने देशों ने भाग लिया? आंसर हो जाएगा 45 कंट्रीज ने, 45 देशों ने इसमें भाग लिया है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मुख्य कितने खेलों को शामिल किया गया था, आंसर हो जाएगा मुख्य 40 खेलों को शामिल किया गया था। ठीक होगी इतनी बातें। चलिए कहानी को थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ाते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि भैया मैस्केट क्या था, शुभंकर क्या था, अच्छा मैंने अभी अभी आपको बताया कि Asian Games में मैस्केट ट्रेडिशन की जो शुरुआत है वो नाइन्थ Asian Games से हुई थी। और नाइन्थ Asian Games कब हुआ था जल्दी से बताइए ईयर? सर 1982 में हुआ था। और इसको होस्ट किसने किया था? सर इंडिया ने होस्ट किया था। और पहली बार जो मैस्कट था, शुभंकर था, वो किसे बनाया गया था?
अप्पू एलिफेंट, अप्पू हाथी को। इस बार का जो शुभंकर है वो तीन रोबोट को बनाया गया है। उनका नाम क्या है? एक का नाम है चेनचेन, क्या नाम है? चेनचेन। एक का नाम है क्योंग क्योंग, क्या नाम है? क्योंग क्योंग। और दूसरा का नाम है लियान लियन। एक बार फिर मेरे साथ बोलिएगा कि नाइनटीन Asian Games का जो मैस्कट था वो क्या था? चिनचेन, क्योंग क्योंग और लियान लियन। और इन तीनों को मिलाकर, ये देखिए ये तीनों वो मैस्कट हैं और इन तीनों को मिलाकर कहा जाता है मेमोरीज ऑफ जियांगन। क्या कहा जाता है? एक बार फिर मेरे साथ बोल दीजिए, मेमोरीज ऑफ जियांगन। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कब से कब तक, तो 23 से लेकर 8 सितंबर, 23 सितंबर से 8 अक्टूबर तक। होस्ट कंट्री कौन थी? चाइना थी। चाइना ने अब तक कितनी बार Asian Games को होस्ट कर लिया भैया? तीन बार। कब कब? 1990 का, 2010 का और 2022-23 का। फिर अगर पूछा जाए इस बार कौन सा एडिशन है? नाइनटीन्थ एडिशन। बीसवां संस्करण कहाँ खेला जाएगा? 2026 में जापान के नागोया में। किसने इनॉग्रेट किया? तो चीनी जो प्रेसिडेंट है, चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के द्वारा। इसका जो मोटो था heart to heart at the rate future था। कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था? 45 कंट्रीज ने। कितने मुख्य खेल इसमें शामिल किए गए थे? 40 खेल। फिर इसका मैस्कट क्या था? चेन चेन क्योंग क्योंग लियान लियन। और इन तीनों को कंबाइनली क्या कहा जाता है? मेमोरीज ऑफ जियांगन। इसके अलावा इसकी एक मसाल भी थी, इसकी एक टॉर्च भी थी। उस मसाल का नाम भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एटर्नल फ्लेम। क्या था? एटर्नल फ्लेम। और एटर्नल फ्लेम का हिंदी में मीनिंग होता है अनंत ज्वाला। क्या था मैस्कट? एक बार फिर मेरे साथ बोले, चेन चेंग क्योंग क्योंग लियान लियन। फिर अगर आपसे पूछा जाएगा मसाल या टॉर्च क्या था? एटर्नल फ्लेम। एटर्नल फ्लेम का हिंदी में मीनिंग क्या होता है? अनंत ज्वाला। ठीक होगी इतनी बातें। चलिए अब ध्यान समझिएगा, जब भी Asian Games की या किसी भी खेल की शुरुआत होती है तो उस खेल में जितने देश पार्टिसिपेट करते हैं उनकी जो पूरी टीम होती है वो एक परेड में पार्टिसिपेट करती है, जिसे परेड ऑफ नेशंस कहा जाता है। फिर ध्यान समझिएगा मैंने क्या कहा, जब भी किसी इंटरनेशनल गेम इवेंट की शुरुआत होती है तो उसमें जितने भी कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं उन कंट्रीज के जो खिलाड़ियों का दल है वो एक परेड निकालते हैं। एक देश के बाद दूसरे देश और दूसरे देश के बाद तीसरे देश, ऐसे पूरी की पूरी एक परेड निकलती है जिसे परेड ऑफ नेशंस कहा जाता है। इस नाइनटीन्थ Asian Games में परेड ऑफ नेशन में सबसे पहली जो परेड हुई थी वो अफगानिस्तान की हुई थी, लेकिन सबसे लास्ट में किसकी परेड हुई? तो आंसर हो जाएगा चाइना की। जो चाइना की जो टीम थी उसकी सबसे लास्ट में परेड हुई। भारत का कौन सा नंबर था परेड ऑफ नेशंस में, यानी कितने देशों के बाद हमारी परेड निकली थी? तो आंसर हो जाएगा आठ। सात देश, सात देश ने जब अपनी परेड निकाली फिर आठवें नंबर पर भारतीय दल की परेड आयोजित हुई थी। तो ध्यान रखिएगा जो नेशंस और परेड ऑफ नेशंस में भारत किस नंबर पर था? एट्थ नंबर पर था। अब हर देश में जो खिलाड़ियों का दल होता है उसमें कुछ लोग देश के शान आन बान शान यानी उस देश का जो नेशनल फ्लैग होता है उसको लेकर चलते हैं।
जो नेशनल फ्लैग को लेकर चलते हैं उन्हें फ्लैग बीरर या ध्वजवाहक कहा जाता है। ऐसी एक शुरुआत में भी ध्वजवाहक होते हैं और जब पूरा का पूरा गेम एंड हो जाता है, क्लोजिंग सेरेमनी में भी एक फ्लैग बीरर होते हैं। जब Asian Games की शुरुआत हो रही थी तब फ्लैग बीरर जो भारत की तरफ से तरफ से थे वो थे हरमनप्रीत सिंह और यहाँ पे आ जाएंगे Lovlina Borgohain. Very very and very important, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो उद्घाटन समारोह में ओपनिंग सेरेमनी में इंडियन फ्लैग के जो बेरर थे, भारतीय ध्वजवाहक थे, वो हरमनप्रीत सिंह थे। और लवलीना बोरगोहन बहुत इंपॉर्टेंट, लवलीना बोरगोहन को आप सभी को पता है ये एक प्रोफेशनल बॉक्सर हैं, जबकि हरमनप्रीत सिंह नाइनटीन्थ एशियन गेम में जो हॉकी टीम थी, जो इंडियन हॉकी टीम थी, इस इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन थे। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, हर जब भी कोई भी इंटरनेशनल स्पोर्ट इवेंट की शुरुआत होती है तो शुरुआत में parade of nations of parade होता है, परेड ऑफ नेशंस होता है, उसमें हर देश का एक ध्वजवाहक होते हैं। तो उद्घाटन समारोह में जो इंडियन फ्लैग बेरर थे वो थे हरमनप्रीत सिंह। कौन है हरमनप्रीत सिंह? आंसर हो जाएगा ये Harmanpreet Singh Indian hockey team के कैप्टन थे जो कि नाइनटीन एशियन गेम में पार्टिसिपेट करी थी। लवलीना बोरगोहन को आप सभी जानते हैं, ये बॉक्सर हैं। इसी तरह जब पूरा का पूरा गेम खत्म हो जाता है, जब क्लोजिंग सेरेमनी होता है, तो क्लोजिंग सेरेमनी में भी भारतीय दल के ध्वजवाहक हुए थे। वो कौन थे? पी आर श्रीजेश। और पी आर श्रीजेश किस स्पोर्ट्स से संबंधित है? बहुत फेमस स्पोर्ट पर्सनालिटी है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये हॉकी के गोलकीपर है। मैंने क्या कहा, कहा एक बार फिर ध्यान समझिएगा। मैस्केट क्या था? तो तीन रोबोट थे, चेन चेन, क्योंग क्योंग, लियान लियन, और इन तीनों इन तीनों को कंबाइनली कहा जाता है मेमोरीज ऑफ जियांगन। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए मसाल क्या था, आंसर हो जाएगा एटर्नल फ्लेम, जिसका हिंदी मतलब होता है अनंत ज्वाला। परेड ऑफ नेशन में पहले नंबर पे किस देश के जो परेड निकाली गई थी? अफगानिस्तान। लास्ट में कौन था? आंसर हो जाएगा चाइना। भारत का कौन सा नंबर था? आंसर हो जाएगा आठवां। ओपनिंग सेरेमनी में इंडियन फ्लैग बीरर कौन थे? तो हरमनप्रीत सिंह, जो कि हॉकी कैप्टन थे। लवलीना बोरगोहन जो कि बॉक्सर हैं। पीआर श्रीजेश क्लोजिंग सेरेमनी में इंडियन फ्लैग बीरर थे। पीआर श्रीजेश हॉकी के गोलकीपर हैं। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए फिर मैंने आप सभी को बताया टोटल कितने स्पोर्ट इसमें शामिल थे। मुख्य खेल 40 थे और इन 40 खेल में पार्टिसिपेट करने के लिए भारत से 655 खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट किया था। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए number of players in Indian team, कितने भारतीय दल में कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया था? 655 ने। एक और आपसे क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए कि 19 एशियन गेम में जो भारतीय दल था उसका इस ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन था? आंसर हो जाएगा अमूल। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, भारत ने कुल कितने मेडल हासिल किए? आप सभी को पता है भारत ने टोटल 107 मेडल हासिल किए, 107 पदक। और इन 107 पदक में आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है 28 हमारे गोल्ड थे। क्या थे भैया? 28 गोल्ड। इसके अलावा 38 हमारे सिल्वर थे, रजत पदक थे। इसके अलावा इकतालीस हमारे ब्रॉन्ज मेडल थे। ये नंबर बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। जैसे आपको किसी इस खास का, किसी समवन स्पेशल का मोबाइल नंबर बहुत अच्छे से याद होता है, वैसे ही आपको ये नंबर भी बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। टोटल मेडल इंडिया ने कितने जीते भैया? 107। और इन 107 में कितने गोल्ड मेडल थे? आंसर हो जाएगा 28 गोल्ड मेडल। कितने सिल्वर थे? आंसर हो जाएगा 38 सिल्वर। कितने ब्रॉन्ज थे? आंसर हो जाएगा भैया 41 ब्रॉन्ज। 41 कांस्य पदक थे। टोटल कितने हुए? 107। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत की रैंकिंग क्या थी, भारत किस स्थान पर था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं भारत की रैंकिंग मेडल टैली में चौथे नंबर पर थी। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीते? 107, 107। कितने गोल्ड है? 28। कितने सिल्वर हैं? 38। और कितने ब्रॉन्ज है? 41। आपको सिंपल ध्यान रखना है 28, 38, 41 और तीनों को मिलाएंगे 107, 21 गोल्ड, 38 सिल्वर, 41 ब्रॉन्ज और टोटल 107। मेडल टैली में इंडिया की रैंकिंग क्या थी भैया? फोर्थ थी। अब ध्यान समझिएगा, साल 2018 में जो Asian Games हुआ था एटीन्थ नंबर का, उसमें भारत ने टोटल 70 मेडल हासिल किए थे और ये साल 2018 तक भारत का बेस्ट परफॉर्मेंस था, यानी 70 से ज्यादा अभी तक हमने मेडल हासिल नहीं किए थे किसी भी Asian Games में। ये पहली बार है जब इंडियन टीम ने, भारतीय दल ने मेडल के 100 का जो आंकड़ा है Asian Games में उसे पार किया, यानी Asian Games के इतिहास में भारत ने पहली बार 100 के पार जाकर 107 मेडल हासिल किए और Asian Games के इतिहास में ये भारत का सर्वश्रेष्ठ परफॉर्मेंस है, बेस्ट परफॉर्मेंस है, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। अब आप क्वेश्चन पूछेंगे भैया पहला रैंक किसका था? आप सभी को पता है पहला रैंक था चाइना, और चाइना ने टोटल कितने गोल्ड मेडल जीते? 201 गोल्ड मेडल। कितने सिल्वर मेडल जीते? तो 111 सिल्वर मेडल। और कितने ब्रॉन्ज मेडल जीते? आंसर हो जाएगा 71 ब्रॉन्ज मेडल। टोटल कितनी चाइना ने जीते? 383। भाई साहब आप देख सकते हैं हमने टोटल मेडल जीते हैं 107 और हमारे टोटल मेडल से लगभग दो गुना जाकर 201 केवल उसने गोल्ड मेडल जीता है। और इस तरह टोटल 383 मेडल के साथ जो चाइना था वो पहले रैंक पर था। आपको चाइना की मेडल याद नहीं रखना है, बस ध्यान रखिएगा कि मेडल टैली में चाइना पहले नंबर पर था। 2018 में भी चाइना फर्स्ट रैंक पर था। जापान सेकंड रैंक पर था। जापान ने बावन गोल्ड मेडल जीते हैं। कितने भैया? 52। 67 आपको सिल्वर देखने को मिलेंगे जापान के, 69 ब्रॉन्ज मेडल देखने को मिलेंगे। टोटल उसने 188 मेडल जीते। तो मेडल टैली में सेकंड रैंक पर कौन है? जापान।
फिर रिपब्लिक ऑफ कोरिया, जो साउथ कोरिया है वो थर्ड रैंक पर था। साउथ कोरिया ने गोल्ड मेडल जीते हैं 42, साउथ कोरिया ने सिल्वर मेडल जीते हैं 59, साउथ कोरिया ने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं 89, टोटल साउथ कोरिया ने 190 मेडल जीते हैं। अब आपका दिमाग हो रहा होगा खराब अगर आपने एक चीज गौर की हो, सर वो क्या है? आप कहेंगे सर यहाँ पे जापान ने 188 मेडल जीते, साउथ कोरिया ने 190 मेडल जीते, फिर भी जापान सेकंड रैंक पर है और साउथ कोरिया थर्ड रैंक पर है। साउथ कोरिया को सेकंड पर होना चाहिए था क्योंकि साउथ कोरिया ने ज्यादा मेडल हासिल किए हैं। अब ध्यान समझिएगा, मेडल टैली में कौन पहले रैंक पर आएगा, कौन दूसरे रैंक पर आएगा, इसका जो डिसीजन है वो गोल्ड मेडल के बेस पर किया जाता है। जिसके जितने ज्यादा गोल्ड मेडल होंगे वो मेडल टैली में ऊपर होगा। समझ में आ गई बात? मानकर चलिए कोई दो देशों के गोल्ड मेडल बराबर हो गए, दोनों ने बराबर पाया है, अब कौन ऊपर जाएगा, तब उसके सिल्वर मेडल जीते जा, देखे जाते हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जापान ने 52 गोल्ड मेडल हासिल किए, साउथ कोरिया ने 42 गोल्ड मेडल हासिल किए, इसीलिए मेडल टैली में जापान सेकंड नंबर पर है और साउथ कोरिया थर्ड नंबर पर है। भारत ने कितने, एक बार फिर मेरे साथ बता दीजिए, भारत के 28 gold, 38 silver, 41 bronze, total 107 क्या है आपके मेडल है। ठीक है, अब यह ध्यान समझिएगा, भारत के बाद एक और देश याद रखिएगा, पांचवें नंबर पे कौन है, उज्बेकिस्तान। उज्बेकिस्तान के पास थे 22 gold medal, 18 silver medal, 31 bronze medal, total 71 medal. तो एक बार फिर मेरे साथ बोल दीजिए भैया, पहले रैंक पर कौन है? पहले रैंक पर है चाइना, ठीक है। सेकंड रैंक पर कौन है? जापान। थर्ड रैंक पर कौन है? कोरिया, साउथ कोरिया है, ठीक है। फिर फोर्थ नंबर पे कौन है? हमारा प्यारा भारत। और फिफ्थ नंबर पर कौन है? आंसर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। इन बाकी के मेडल आपको याद करने की ऐसा जरूरत नहीं है सिवाय भारत के। हमारे पास कितने गोल्ड हैं? 21 गोल्ड। कितने सिल्वर हैं? 38 सिल्वर। कितने ब्रॉन्ज है? 41 ब्रॉन्ज। टोटल कितने मेडल हैं? 107 मेडल। ठीक हो जाएंगी इतनी बातें, बढ़े आगे हम लोग। चलिए फिर आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि बताइए वो कौन सा स्पोर्ट कैटेगरी है जिसमें भारत ने सबसे ज्यादा मेडल हासिल किए। आंसर हो जाएगा एथलेटिक्स। ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा मेडल इंडियन टीम ने, भारतीय दल ने किस स्पोर्ट कैटेगरी में जीता। आंसर हो जाएगा एथलेटिक्स में। भारत ने एथलेटिक्स में 29 मेडल हासिल किए हैं और इन 29 मेडल्स में 6 गोल्ड हैं, 14 सिल्वर है और 9 जो है वो है ब्रॉन्ज। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, भारत ने टोटल कितने मेडल जीते? 107। और इन 107 मेडल में हमने सबसे ज्यादा मेडल किस स्पोर्ट कैटेगरी में जीता? आंसर हो जाएगा एथलेटिक्स। कितने मेडल हमने एथलेटिक्स में जीता? आंसर हो जाएगा 29, जिसमें 6 क्या है गोल्ड है, 14 क्या है सिल्वर है और 9 क्या है ब्रॉन्ज है। फिर आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि चलिए एथलेटिक्स में हमने सबसे ज्यादा मेडल जीते 29, एथलेटिक्स के बाद वो कौन सी स्पोर्ट कैटेगरी है जिसमें हमने सबसे ज्यादा मेडल हासिल किए? आंसर हो जाएगा भैया शूटिंग। और शूटिंग में हमने टोटल 22 मेडल हासिल किए। एथलेटिक्स में 29 मेडल हमने जीते थे, जबकि शूटिंग में हमने 22 मेडल जीते। और इन 22 मेडल में 7 गोल्ड है। एक बार ध्यान समझिएगा, काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हमने सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं एथलेटिक्स में, कितने कितने मेडल हैं भैया एथलेटिक्स में? 29। और इन 29 में कितने गोल्ड है? आंसर हो जाएगा 6 गोल्ड है। फिर सेकेंड नंबर पे कौन सा स्पोर्ट है? आंसर हो जाएगा शूटिंग। शूटिंग में हमने टोटल कितने मेडल जीते हैं? आंसर हो जाएगा 22 मेडल। और 22 मेडल में कितने गोल्ड है? आंसर हो जाएगा गोल्ड। दो कैटेगरी है क्वेश्चन की, टू टाइप क्वेश्चन यहाँ पूछा जाएगा। सबसे ज्यादा किस स्पोर्ट में हमने मेडल जीते हैं? एथलेटिक्स में। दूसरे नंबर पर हमने सबसे ज्यादा किस स्पोर्ट में मेडल जीते हैं? शूटिंग में। लेकिन सबसे ज्यादा किस स्पोर्ट में हमने गोल्ड जीता है? आंसर हो जाएगा शूटिंग। ध्यान रखिएगा, शूटिंग में हमने 7 गोल्ड जीते हैं, एथलेटिक्स में हमने 6 गोल्ड जीते हैं। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, वो कौन सा स्पोर्ट है जिसमें हमने सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं? आंसर हो जाएगा एथलेटिक्स। कितने मेडल जीते हैं? 29 मेडल, जिनमें से गोल्ड कितने हैं? 6 गोल्ड। दूसरे नंबर पर वो कौन सा स्पोर्ट है जिसमें इंडियन टीम ने सबसे ज्यादा मेडल हासिल किए? शूटिंग। कितने मेडल हमने जीते? 22 मेडल, लेकिन 22 में गोल्ड कितने हैं? 7। वो कौन सा स्पोर्ट है जिसमें हमने सबसे ज्यादा गोल्ड जीता? आंसर हो जाएगा शूटिंग, 7 गोल्ड। क्लियर हो जाएगी इतनी बातें। चलिए फिर आपसे एक ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पूरे एशियन गेम हुआ भैया, एशियन गेम कब से कब शुरुआत हुई थी भैया एशियन गेम की? आप कहेंगे सर एशियन गेम्स की शुरुआत होती है हमारी 23 सितंबर से। तो 23 सितंबर के बाद पहले नंबर का गोल्ड मेडल, पहले नंबर का स्वर्ण पदक जो भारतीय दल ने जीता वो कौन सा था? आंसर हो जाएगा भैया शूटिंग का। कौन सा? शूटिंग। शूटिंग में हमने 10 मीटर की जो एयर राइफल कंपटीशन है, एयर राइफल की जो प्रतिस्पर्धा है, उसमें हमने सबसे पहला गोल्ड जीता। और इस टीम में कौन-कौन शामिल थे? तो ऐश्वर्य, रुद्राक्ष और दिव्यांश। ध्यान रखिएगा, एक बार फिर ध्यान समझिएगा, Asian Games 2022-2023 में हमने पहला जो गोल्ड मेडल है वो किस स्पोर्ट इवेंट में जीता? आंसर हो जाएगा शूटिंग में जीता। और शूटिंग में भी वो कौन सी कैटेगरी आती है? तो 10 मीटर एयर राइफल में। और इस टीम में 3 खिलाड़ी थे, उन 3 खिलाड़ियों का नाम भी पता होना चाहिए, ऐश्वर्य, रुद्राक्ष और दिव्यांश। खास बात यह है, ये जो ऐश्वर्य हैं, ऐश्वर्य प्रताप सिंह, ये मध्य प्रदेश के फेमस एथलीट्स हैं, फेमस निशानेबाज हैं, एथलीट नहीं निशानेबाज हैं। और ये कहां से बिलोंग करते हैं? मध्य प्रदेश के खरगोन डिस्ट्रिक्ट से, खरगोन जिले से बिलोंग करते हैं। फिर ध्यान समझिएगा, जो 2023 Asian Games था उसमें पहला गोल्ड हमने किसमें जीता? आंसर हो जाएगा शूटिंग में। कौन से उस शूटिंग टीम में कौन कौन थे? ऐश्वर्य, रुद्राक्ष और दिव्यांश। और जो ऐश्वर्य हैं, पूरा नाम है इनका ऐश्वर्य प्रताप सिंह, ये मध्य प्रदेश के शूटर हैं और ये खरगोन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। क्लियर हो जाएगी इतनी बातें, तो ये देख सकते हैं आप ऐश्वर्य, रुद्राक्ष और दिव्यांश। चलिए अब हमने टोटल कितने मेडल हासिल किए भैया? गोल्ड मेडल 28 और 28 गोल्ड मेडल में जो इंपॉर्टेंट मेडल है, जहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे ही जाएंगे, उन्हें आपको दिमाग में बैठाना है। बहुत सारे मेडल हैं। अब आप कहेंगे सर इतने सारे मेडल याद कैसे होंगे? सिंपल सा आंसर है रिवीजन। एक बार आप ये वीडियो देख रहे हैं टू एक्स मोड पर लगाकर ही देख रहे होंगे, एक बार और इस Asian Games की जो ये वीडियो है इसको टू एक्स मोड पर सुन लीजिएगा और pdf रीड कर लीजिएगा एक दो बार, इतने में आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाएगा। चलिए कौन कौन से गोल्ड हैं, तो पहला गोल्ड तो हमने किसमें जीता? शूटिंग में, 10 मीटर एयर राइफल में, और उस टीम में ऐश्वर्य, रुद्राक्ष और दिव्यांश थे। बाकी के कौन कौन से भैया? मेंस कबड्डी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पुरुष कबड्डी है इसमें भी इंडिया ने गोल्ड जीता। किस इसके कप्तान कौन थे? तो ध्यान रखिएगा पवन सहरावत, कप्तान का भी नाम ध्यान रखिएगा। वुमेन्स कबड्डी में भी हमने गोल्ड जीता, यानी मेंस कबड्डी में भी गोल्ड, वुमेन्स कबड्डी में भी गोल्ड। मेंस कबड्डी के जो कप्तान है वो पवन सहरावत हैं, वुमेन्स कबड्डी के जो कैप्टन थे आंसर हो जाएगा रितु नेगी। दो याद हो गए भैया, men's kabaddi, women's kabaddi. Men's kabaddi captain लगातार मेरे साथ बोलते चले पवन सहरावत। वुमेन्स कबड्डी टीम के कैप्टन कौन थे? रितु नेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर अगला आता है मेंस क्रिकेट टीम, और मेंस क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? ऋतुराज गायकवाड़। किसे हराकर? आंसर हो जाएगा अफगानिस्तान। ये भी ध्यान रखिएगा कि मेंस क्रिकेट टीम ने गोल्ड मेडल जीता, लेकिन किसे हराकर? अफगानिस्तान को हराकर। और मेंस क्रिकेट टीम के जो कैप्टन थे नाइनटीन्थ Asian Games में वो थे Ruturaj Gaikwad. Women's cricket team ने भी भैया गोल्ड मेडल जीता, यानी men's kabaddi, women's kabaddi, men's cricket team, women's cricket team. Men's cricket team के captain Ruturaj Gaikwad, women's cricket team के जो कैप्टन थे वो थी हरमनप्रीत कौर, और किससे हराकर? श्रीलंका को हराकर। मेंस क्रिकेट टीम ने अफगानिस्तान को हराकर गोल्ड जीता, वुमेन्स क्रिकेट टीम ने श्रीलंका को हराकर जो है गोल्ड मेडल जीता। कौन थी कप्तान? हरमनप्रीत कौर। बढ़े आगे चलिए भैया, आपसे अगला नाम आता है ओजस देवताले, और ये ओजस देवताले बहुत फेमस धनुर्धारी हैं, तीरंदाज जो है धनुर् वो है, आर्चरी से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा ज्योति सुरेखा वेन्नम, ये भी आर्चरी से हैं। तो दो आर्चरी से हमें मिल गए, ओजस देवताले आर्चरी, उसके बाद ज्योति जो है सुरेखा, ये भी आर्चरी तीरंदाजी।
फिर तीरंदाजी मेंस कंपाउंड में, यानी जब एक से ज्यादा खिलाड़ी भाग लेते हैं तो उस कैटेगरी को कहते हैं कंपाउंड। तो तीरंदाजी men's compound, archery women's compound और मिक्स्ड में भी हमने गोल्ड मेडल जीता। तो ध्यान रखिएगा दो नाम, ओजस देवताले आर्चरी, ज्योति सुरेख आर्चरी। उसके बाद आर्चरी में मेंस कंपाउंड, वुमेन्स कंपाउंड और मिक्स में भी हमने गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा स्क्वैश मिक्स में भी हमने जो है गोल्ड मेडल जीता। आप कहेंगे सर ये स्क्वैश क्या होता है? स्क्वैश एक प्रकार का बैडमिंटन के जैसे खेला जाने वाला स्पोर्ट होता है, बस फर्क ये है कि बैडमिंटन में एक, ये बैडमिंटन या टेनिस में नेट के दोनों तरफ खिलाड़ी होते हैं, लेकिन स्क्वैश में एक तरफ खिलाड़ी होते हैं, दूसरी तरफ कोई प्लेयर नहीं होता। आप कहेंगे फिर किससे खेलते हैं? दूसरी तरफ वॉल होती है, इधर की तरफ खिलाड़ी होंगे और दूसरी की तरफ, दूसरी तरफ वॉल होती है, दीवार। एक खिलाड़ी इस दीवार से मरा, दीवार की तरफ मारता है, फिर ये भैया टप्पा खाकर इधर आएगा, सिंपल सी बात है। तो स्क्वैश मिक्स में भी हमने गोल्ड मेडल जीता। एथलेटिक्स में जो four by four hundred metre की जो रिले रेस थी उसमें भी हमने गोल्ड मेडल जीता। जहां जहां खिलाड़ी के जो नाम आते हैं वो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए अन्नू रानी, और अन्नू रानी ने वुमेन्स जेवेलियन थ्रो, महिला भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीता। फिर नीरज चोपड़ा, इन्होंने मेंस जेवेलियन थ्रो, पुरुष भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीता। पारुल चौधरी बहुत इंपॉर्टेंट है, अन्नू रानी तो है ही, नीरज चोपड़ा, पारुल चौधरी इन्होंने 5000 वुमेन्स रेस में जो है गोल्ड मेडल जीता। पारुल चौधरी ध्यान रखिएगा। उसके बाद आते हैं तजिंदर पाल सिंह तूर, और इन्होंने एथलेटिक्स जो मेंस शॉट पुट की कैटेगरी में जो है गोल्ड मेडल जीता। तो एक बार फिर ध्यान समझिएगा, मेंस कबड्डी कैप्टन जो है पवन सहरावत, वुमेन्स कबड्डी कैप्टन रितु नेगी, फिर men's cricket team captain Ruturaj Gaikwad किसे हराकर अफगानिस्तान को, women's cricket team captain Harmanpreet Kaur किसे हराकर श्रीलंका को हराकर, फिर ओजस देवताले और ज्योति सुरेखा आर्चरी में, तीरंदाजी मेंस वुमेन्स और मिक्स कंपाउंड में हम लोगों ने जीता। उसके बाद अन्नू रानी का नाम ध्यान रखिएगा, ये वुमेन्स जेवेलियन थ्रो महिला भाला फेंक, नीरज चोपड़ा गोल्डन बॉय आप सभी को पता है मेंस जेवेलियन थ्रो, पारुल चौधरी 5000 मीटर की महिला रेस में और तजिंदर पाल सिंह एथलेटिक्स में। क्लियर होगी इतनी बातें। चलिए अविनाश साबले, अविनाश साबले ये भी एथलेटिक्स में है, 3000 मीटर की जो स्टेपल चेज रेसिंग है इसमें गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, चलिए भैया उसके बाद टेनिस मिक्स्ड डबल में भी हमने गोल्ड मेडल जीता, और इसमें डबल में कौन-कौन से खिलाड़ी शामिल थे? रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले किस स्पोर्ट से संबंधित हैं? आंसर क्या हो जाएगा हमारा? टेनिस से। और टेनिस मिक्स्ड डबल की कैटेगरी में रोहन बोपन्ना, ऋतुजा भोसले ने गोल्ड मेडल जीता। उसके बाद आता है भैया पलक, और पलक ने गोल्ड मेडल जीता है शूटिंग में, और शूटिंग में कैटेगरी कौन सी है? 10 मीटर एयर राइफल पिस्टल।
उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है सिफ्ट कौर, बहुत इंपॉर्टेंट है सिफ्ट कौर समरा, सिफ्ट कौर समरा, इन्होंने शूटिंग वुमेन्स में जीता है 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन, बस आपको नाम ध्यान रखना है सिफ्ट कौर सामरा, और इन्होंने शूटिंग में जीता। फिर अगला आपसे पूछा जा सकता है कि भारतीय जो है इक्वेस्ट्रियन में भी हमने जीता, साथ ही साथ भारतीय टीम जो शूटिंग है उसमें भी हम लोगों ने गोल्ड मेडल जीता। इसमें से इंपॉर्टेंट जहां जहां भी आपको प्लेयर्स के नेम देखने को मिलते हैं वो ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, मेंस कबड्डी में गोल्ड, कैप्टन कौन थे? पवन सहरावत। वुमेन्स कबड्डी में गोल्ड, कैप्टन कौन थे? रितु नेगी। फिर आपसे पूछा जाएगा मेंस क्रिकेट में गोल्ड, कैप्टन ऋतुराज गायकवाड़, किसे हराकर? अफगानिस्तान को हराकर। वुमेन्स क्रिकेट में हमने गोल्ड किसे हराकर भैया? आंसर हो जाएगा श्रीलंका को। और वुमेन्स क्रिकेट टीम के कैप्टन कौन थी? हरमनप्रीत सिंह। आर्चरी में हमने क्या जीता? आर्चरी में भी गोल्ड ओजस देवताले और ज्योति सुरेखा वेनम। तीरंदाजी मेंस कंपाउंड, वुमेन्स कंपाउंड और मिक्स्ड कंपाउंड में हम लोगों ने जीता। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि महिला में भैया अन्नू रानी ने women's javelin throw, men's javelin throw में नीरज चोपड़ा, पारुल चौधरी 5000 मीटर की रेस में, तजिंदर पाल सिंह तूर एथलेटिक्स में। अगला आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टेनिस मिक्स्ड डबल में रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले, पलक जो है वो शूटिंग में वुमेन्स की 10 मीटर एयर पिस्टल में। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है सिफ्ट कौर समरा, इन्होंने शूटिंग में 50 मीटर थ्री राइफल जो पोजीशन है उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। क्लियर हो जाएगी इतनी बातें। तो एक बार फिर से फटाक से पूरे के पूरे Asian Games को रिवाइज करते हैं और आज की क्लास हम यहीं तक रखेंगे। फिर अगले पार्ट में बाकी के जो स्पोर्ट इवेंट है वो कंप्लीट करना है। उसके बाद हमें कंप्लीट करना है स्पोर्ट्स के जो अवार्ड है, जितने भी नेशनल अवार्ड है उन सभी को कंप्लीट करेंगे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए in which sport has India won the most medal in nineteenth Asian game, उन्नीसवें Asian Games में भारत ने किस खेल में सर्वाधिक पदक जीते? आंसर क्या हो जाएगा भैया? एथलेटिक्स में। कितने हमने मेडल जीते? 29 मेडल जीते। और 29 में कितने गोल्ड है? आंसर हो जाएगा 6 गोल्ड। उसके बाद हमने किस में जीते? शूटिंग में। कितने मेडल है शूटिंग में? 22 मेडल है टोटल। और 22 मेडल में कितने गोल्ड है? आंसर हो जाएगा 7 गोल्ड है। तो सबसे ज्यादा गोल्ड हमने किसने जीता, किस कैटेगरी में जीता स्पोर्ट में? शूटिंग। सबसे ज्यादा टोटल मेडल किसने जीता हमने? एथलेटिक्स में। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है which of the following India's position और India India's ranking in medal tally in nineteenth Asian game. उन्नीसवें Asian Games में पदक तालिका में भारत का कौन सा स्थान है? तो आप सभी को पता है पहले नंबर पे कौन है भैया? चाइना। सेकेंड नंबर पे कौन है? जापान। थर्ड नंबर पे कौन है? साउथ कोरिया। और फोर्थ नंबर पे कौन है? हमारा प्यारा भारत। हमने टोटल कितने मेडल? 107 मेडल। कितने गोल्ड? आंसर हो जाएगा 28। कितने सिल्वर? तो आंसर हो जाएगा 38 सिल्वर। और कितने अगर आपसे पूछा जाएगा ब्रॉन्ज, तो 41 हमने ब्रॉन्ज मेडल जीता। कब से शुरू हुआ Asian Games? मैंने आप सभी को बताया 1951 में। कहां से शुरू हुआ? भारत से, इसलिए India is also called mother of Asian Games. फिर हम लोगों ने कवर किया कि पहला जो एडिशन था 4 मार्च से 1951 तक जीता था।
चार मार्च से 11 मार्च 1951 तक हुआ था। इसमें जो फ़र्स्ट रैंक थी वो जापान की थी। पहला जो Asian Games था उसमें मेडल टैली में पहला जापान था। कितने मेडल के साथ? आंसर हो जाएगा 60 मेडल के साथ। सेकेंड नंबर पे कौन था? हमारा प्यारा भारत। कितने मेडल के साथ? आंसर हो जाएगा 51 मेडल के साथ। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा कि नाइन्थ नंबर का जो Asian Games है 1982 का, उन्नीस का, वो भी कहाँ हुआ? भारत में। और नाइन्थ Asian Games में ही मैस्कट ट्रेडिशन मैस्कट ट्रेडिशन शुभंकर परंपरा की शुरुआत हुई। और हमने किसको शुभंकर बनाया? आंसर हो जाएगा अप्पू एलिफेंट। फिर हम लोगों ने कवर किया था कि Asian Games में पहला गोल्ड लाने वाले जो हमारे खिलाड़ी थे वो सचिन नाग थे। किस स्पोर्ट में इन्होंने गोल्ड लाया था? स्विमिंग में, स्विमर थे। फिर हम लोगों ने कवर किया कि आठ अठारहवें नंबर का जो Asian Games है वो इंडोनेशिया में, जबकि 2022-23 का 19वें नंबर का चाइना में। फिर 2026 में जो ट्वेंटी एडिशन होगा, बीसवां संस्करण था, वो जापान के नागोया में होगा। हम लोगों ने फिर कवर किया कि अठारहवां जो था एशियन गेम 2018 इंडोनेशिया के जकार्ता में, उसमें मेडल टैली में पहला चाइना था, दूसरा जापान था, तीसरा साउथ कोरिया था और चौथा इंडोनेशिया था। इस बार चौथे रैंक पर इंडिया है, बाकी सब कुछ सेम है। 2018 में हमने कितने मेडल हासिल किए थे? टोटल 70 मेडल, जिनमें से हमने कितने गोल्ड मेडल तो 16, कितने सिल्वर मेडल तो 23, कितने ब्रॉन्ज मेडल 31 और 70 टोटल मेडल के साथ जो इंडिया की रैंकिंग थी वो थी हमारी आठवीं नंबर। एशियाई खेल 2022 से कब से कब तक हुआ? 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023। कहाँ हुआ? चाइना ने। चाइना ने इससे पहले दो बार और होस्ट कर चुका है, एक 1990 का, 1990 का, साथ ही साथ साल 2010 का। कौन सा एडिशन था इस बार? नाइनटीन्थ एडिशन। और चीन की कौन सी सिटी है भैया? Hangzhou city. फिर हम लोगों ने कवर किया इसको इनॉग्रेट किसने किया? चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने। इसका मोटो क्या था? Heart to heart at the rate future. Total कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया? 45। टोटल कितने गेम्स हुए हैं? 40। इसका मैस्केट क्या था भैया? तो ये देखो, ये तीन मैस्केट हैं, चेन चेंग, क्योंग क्योंग और लियान लियन। और इसे कंबाइनली क्या कहा जाता है? मेमोरीज ऑफ जियांगन। जबकि जो मसाल थी, जो टॉर्च थी, वो थी इटर्नल फ्लेम, अनंत ज्वाला। जो परेड ऑफ नेशन था उसमें पहले नंबर में किसकी परेड निकली? अफगानिस्तान। लास्ट में किसकी निकली? चाइना की। भारत की जो परेड थी वो कौन से नंबर पर थी? एट्थ नंबर पे, आठवें नंबर पर। ओपनिंग सेरेमनी में भारत के जो फ्लैग बीरर हैं वो एशियन जो हॉकी, जो हमारी हॉकी टीम थी उसके कैप्टन हरमनप्रीत सिंह, साथ ही साथ लवलीना बोरगोहन। जबकि क्लोजिंग सेरेमनी में, समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? पीआर श्रीजेश थे, जो कि हॉकी गोलकीपर हैं। फिर हम लोगों ने कवर किया कि इस Asian Games में भारतीय दल के कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया? सिक्स फाइव फाइव, छह सौ पचपन। और हमारा स्पॉन्सर कौन था? अमूल था। ठीक है, भारत ने टोटल कितने मेडल हासिल किए? 107, 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज। कौन सा रैंक था भैया? फोर्थ रैंक था। और Asian Games के इतिहास में हमने पहली बार 100 से ज्यादा मेडल हासिल करने का अभी तक का जो है रिकॉर्ड बनाया। पहले रैंक पर कौन है? पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, 201 गोल्ड थे और टोटल तीन सौ तिरासी मेडल थे। सेकेंड रैंक पर था जापान, 52 इसके गोल्ड मेडल थे और टोटल 188 मेडल थे। रिपब्लिक ऑफ कोरिया के 42 गोल्ड मेडल है और टोटल 190 इसके मेडल थे। मैंने आप सभी को बताया कि मेडल टैली में जो रैंकिंग होती है वो गोल्ड मेडल के हिसाब से होती है। जापान ने टोटल 188 मेडल हासिल किए, रिपब्लिक ऑफ कोरिया ने टोटल 190 मेडल हासिल किए, लेकिन चूंकि जापान ने ज्यादा गोल्ड मेडल हासिल किए थे 52 और रिपब्लिक ऑफ कोरिया ने कम मेडल हासिल किए थे गोल्ड 42, इसलिए जापान की रैंकिंग सेकंड है और साउथ कोरिया की रैंकिंग यहाँ पे थर्ड है। फोर्थ नंबर पे हमारा प्यारा भारत और फिफ्थ नंबर पे हमारा उज्बेकिस्तान है। हमने जो पहला मेडल है वो शूटिंग में लाया और उसमें ऐश्वर्य प्रताप सिंह, रुद्रांश और दिव्यांश ये खिलाड़ी शामिल थे। सबसे ज्यादा हमने मेडल एथलेटिक्स में लाया, कितने 29, और सबसे ज्यादा गोल्ड हमने शूटिंग पर लाया। क्लियर होगी इतनी बातें। इस तरह हमने बहुत ही शानदार तरीके से Asian Games के छोटे से छोटे और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को हमने कवर कर लिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम स्पोर्ट करंट अफेयर के पार्ट फोर को कवर करेंगे, बाकी के जो स्पोर्ट्स इवेंट टूर्नामेंट है उन्हें, और लास्ट पार्ट में हम लोग स्पोर्ट्स की जो अवार्ड है उन्हें कवर करना शुरू करेंगे। इसकी जो pdf की लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी जाएगी। साथ ही साथ आपको Aakar IAS के TELEGRAM चैनल से भी ज्वाइन करना है, क्यों-, क्योंकि वहां पर ही जो हमारी, अ, जो वीडियो की लिंक है वो आप सभी को प्रोवाइड करी जाती है। तो जाते जाते एक बात आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि ये सारी चीजें आसान तब लगेंगी जब आप मेहनत करना सीख जाएंगे। सफलता यूं ही नहीं मिलती, माथे के पसीने को एड़ी तक पहुंचाना पड़ता है। टू एक्स मोड पर लगाकर अगर आप इसे एक दो बार भी कवर कर लेंगे, आपका बहुत अच्छे से एशियन गेम कवर हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत, ध्यान रखिएगा, धन्यवाद।